कांग्रेस सांसद Imran Masood जी इस वक्त हमारे साथ हैं। हार के बाद मंथन चल रहा है भारतीय जनता पार्टी का। लखनऊ में बड़ी बैठक हो रही है, तमाम नेता मौजूद हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष भी वहाँ पर हैं। इसी बीच एक बयान वहाँ पर आया है इमरान जी, जो भूपेंद्र सिंह हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष, वो कह रहे हैं कि कांग्रेस जो है वो भस्मासुर है और वो akhilesh yadav को भी निपटा देगी।
ऐसा इनकी इस प्रकार की अशोभनीय टिप्पणियों पर मेरा टिप्पणी करना किसी भी सूरत में उचित नहीं है। बस इतना ही कहूँगा कि ईश्वर इन्हें सद्बुद्धि दे।
जो दो हज़ार सत्ताईस को लेकर भी बड़ी रणनीति वो लोग बना रहे हैं और दावा कर रहे हैं कि 2027 में तो हम चुनाव लड़ेंगे, पूरा कार्यकर्ताओं का भी सम्मान किया जाएगा, सब मतलब सब बातें बोल रहे हैं वो लोग।
वो उनका काम है। देखिए, उनके काम के ऊपर मेरी टिप्पणी करने का क्या मतलब है? वो हर आदमी को अपनी पार्टी को चलाने का अधिकार है और वो किस प्रकार से चलाता है उसके ऊपर दूसरे का कोई मतलब ही नहीं बोलने का। हमारा क्या, जो जिस तरह वो चलाना चाहे चलें, जिस तरह की वो भाषा बोल रहे हैं वो भाषा बोलें, हम उस स्तर के ऊपर ना बोलेंगे ना गिरेंगे।
उत्तराखंड उपचुनाव हुआ, बद्रीनाथ वो भारतीय जनता पार्टी ने गंवाई है और मंगलौर कांग्रेस ने भी जीत ली, मतलब दो सीटों पर आप लोगों को जीत मिली है वहाँ पर, तो क्या कहेंगे आप, क्योंकि अब यूपी में भी उपचुनाव होना है तो क्या कुछ माहौल बदलने वाला है?
समझ में आ जाना चाहिए, लठतंत्र के आगे लोकतंत्र जीता है। लठतंत्र से आप लोगों को नहीं जीत सकते। तो जो कुछ आपने किया आपने उसका खामियाजा भुगत लिया, जो आपने मेयर के चुनाव में Saharanpur में किया उसका खामियाजा पार्लियामेंट में भुगत लिया। तो ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि जनता देख रही है, सब जानती है, सब दिखाई दे रहा है। लोकतंत्र की खूबसूरती है कि जो जिस जहाँ पे अपने मत देना चाहता है उसे स्वतंत्र होकर अपने मत देना दे। लेकिन ये जो आप परिपाटी चलाने की कोशिश कर रहे हो ये आप ही के लिए घातक है, दूसरे के लिए कम घातक है, आपके लिए ज़्यादा घातक है।
आप लगातार एक्टिव थे मंगलौर में, लगातार मीटिंग भी आपकी तरफ से की जा रही है, तो क्या लगता है कि वहाँ पर माहौल कैसे कांग्रेस के पक्ष में गया है?
नहीं, लो, लोगों में नाराज़गी है इनके खिलाफ। मेरे बद्रीनाथ भी हार गए, लोगों में नाराज़गी है इनके खिलाफ, गुस्सा है लोगों के अंदर इनके खिलाफ।
जो कांग्रेस समर्थक हैं उनसे भी बात हुई थी थोड़ी देर पहले, तो वो भी कह रहे थे कि अयोध्या में श्री राम नाराज हो गए तो बद्रीनाथ में भोले बाबा भी नाराज हो गए।
<laughs> अब ये तो नतीजे बता रहे हैं क्या हो रहा है, ये तो खुद नतीजे बता रहे हैं।
तो Imran Masood हैं, भारतीय जनता पार्टी की जो मीटिंग हुई है इसमें जो शब्द यूज़ किए गए हैं भस्मासुर पर, उस पर कोई खास टिप्पणी उनकी तरफ से नहीं की है। साथ ही साथ लेकिन जो उपचुनाव में जो जीत हासिल हुई है उत्तराखंड के अंदर, उसको देखकर कहीं ना कहीं जोश जरूर आई है कांग्रेस का भी और साथ ही साथ Imran Masood का भी। tv9upuk के लिए Saharanpur से विकास कपिल।